यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।
नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। सुप्रीम कोर्ट में आज कल दो पिटीशनें फाइल हुई और दो पिटीशनें किसान आंदोलन को लेकर फाइल हुई और उन दोनों पिटीशनों की बड़ी खास बातें हैं और मुझे लगता है कि उस पर पूरे देश को विचार करना पड़ेगा, हम सभी को विचार करना पड़ेगा। अगर हम सब विचार नहीं करते, हम देश की डेमोक्रेसी नहीं समझ पाते, देश में सिस्टम नहीं समझ पाते, अगर देश के सिस्टम से हम सहमत नहीं हैं, देश की जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर है उस प्रोसीजर को अगर हम नहीं मानते, उस प्रोसीजर को मानने वाले लोग अगर हम तैयार नहीं करते और उस प्रोसीजर को मानने के लिए देश के लोगों को मजबूर नहीं करते, तो मुझे लगता है कि हमारा देश बहुत जल्दी गृह युद्ध की तरफ जा सकता है। गृह युद्ध अभी वैचारिक युद्ध शुरू हुआ है, भविष्य में यह गृह युद्ध हो सकता है। गृह युद्ध में कुछ होता नहीं है। जहां कहीं भी संसार में गृह युद्ध होते हैं, गृह युद्ध का मतलब होता है कि देश के दो खेमे हो गए होते हैं, दो ग्रुप्स, तीन ग्रुप्स, चार ग्रुप्स बन गए होते हैं और वो ग्रुप्स आपस में अपनी अपनी बात मनवाने के लिए सरकार के ऊपर प्रेशर डालते हैं। उस प्रेशर में सरकार उनसे उनको मनवाती है। एक ग्रुप अगर मान जाता है तो दूसरा ग्रुप opposit साइड से शुरू हो जाता है, तो सरकार उनके साथ उलझती है और सरकार जिनके साथ भी वो सामंजस्य बनाना चाहती है, एक ग्रुप के साथ अगर सामंजस्य बनाएगी तो दूसरे ग्रुप के साथ सामंजस्य नहीं बन पाएगा। नतीजा ये निकलेगा कि उनमें से कोई ना कोई एक ग्रुप सरकार के खिलाफ और देश के खिलाफ खड़ा हो जाएगा। और जब देश और सरकार के खिलाफ कोई ग्रुप खड़ा हो जाता है तो फिर उसको कुचलना पड़ता है और जब सरकार उस ग्रुप को कुचलती है तो फिर इसको जाति और तानाशाही कहते हैं। लेकिन सिस्टम बनाने के लिए यह करना पड़ता है। मैं आपको याद दिलाता हूं कि यूएस में एक बहुत बड़े भारी प्रधान राष्ट्रपति हुए जिनको आप इब्राहिम लिंकन के नाम से जानते हैं। इब्राहिम लिंकन एक ऐसी शख्सियत संसार में जाने जाते हैं और कहा जाता है यूएस के टुकड़े होने से अगर किसी ने बचाया तो वो अब्राहम लिंकन थे। लेकिन अब्राहम लिंकन ने वो कैसे बचाया, मैं आपको याद दिलाता हूं। उनके समय पर साउदर्न यूएसए, हालांकि मैं उसका पक्षधर नहीं हूं, अब्राहम लिंकन के इस एक्ट का मैं पक्षधर नहीं हूं और या हूं, इससे अपना कोई लेना देना नहीं है। मैं सिर्फ इतनी बात बता रहा हूं कि साउथ यूएसए, क्योंकि यूएसए उनतालीस कंट्रियों से मिलकर, अड़तीस कंट्रियों से मिलकर बना हुआ है, जिसको यूनाइटेड स्टेट स्टेट्स इंटरनेशनल भाषा में कंट्री को कहते हैं, यानी कि अड़तीस देशों, यूनाइटेड कंट्रीज ऑफ अमेरिका अगर हम भारतीय भाषा में बोलें तो उसको यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका कहते हैं। वहां साउदर्न अमेरिका ने जो एग्रीमेंट्स किए थे उनके अनुसार उन्होंने कहा कि हम बाहर जा रहे हैं, हम इस एग्रीमेंट में आपकी यूनियन में शामिल नहीं होना चाहते।
अब्राहम लिंकन राष्ट्रपति बने तो लोगों को लगा कि ये बड़े अच्छे राष्ट्रपति हैं, इनसे बहुत सारी उम्मीदें हैं, इसलिए ये अमेरिका के दो टुकड़े होने देंगे। लेकिन अब्राहम लिंकन ने उनको समझाया। अब्राहम लिंकन के बैठने के कुछ समय बाद ही आंदोलन शुरू हो गए और अब्राहम लिंकन समझाते समझाते जब थक गए तो अब्राहम लिंकन ने रात में गोलियां चलाई और लगभग चार से पांच लाख लोग, अनऑफिशियली ऐसा कहा जाता है कि चार से पांच लाख लोग ओवरनाइट खत्म कर दिए गए थे और आंदोलन को रोका गया था, अमेरिका को टूटने से बचाया गया था। उन अब्राहम लिंकन को ग्रेट प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका कहा जाता है। क्यों? क्योंकि अगर वो न रोकते, वो ऐसा ना करते तो गृह युद्ध हो चुका था और अमेरिका टूट चुका था। तो सबसे पहले कहीं भी ये ये जो चालू होता है उसमें देश और देश के टुकड़े करने के लिए देश में वैचारिक वैमनस्यता दो ग्रुप्स में होनी शुरू होती है और सरकार के सिस्टम के विरुद्ध खड़े होते हैं। सरकार के सिस्टम के विरुद्ध जब मैं कहता हूं तो उसका मतलब यह होता है कि जो प्रोसीजरल मैकेनिज्म कॉन्स्टिट्यूशन ने बनाई है, जो अंबेडकर कहा करते थे कि धरना प्रदर्शन और सत्याग्रह, इवन सत्याग्रह की भी उन्होंने बात कही, धरना प्रदर्शन सत्याग्रह भारत में असंवैधानिक होंगे क्योंकि भारत में एक संविधान बना हुआ है, उस संविधान के अनुसार हर पांच वर्ष में एक सरकार बनेगी, राज्यों की सरकार बनेगी और अगर बीच में कोई आवश्यकता पड़ती है तो उसके लिए कोर्ट हमने बना रखा है, कोर्ट में उसको चैलेंज किया जाएगा, कोर्ट उसकी वैलिडिटी को देखेगा, वो बातों को जो सरकार नहीं कर पा रही है। इसलिए ये सिस्टम लेजिस्लेशन यानी कि पार्लियामेंट, फिर सरकार और सरकार के बाद कोर्ट, ये तीन अलग-अलग सिस्टम होंगे और इनके अलावा बहुत सारी इंडिपेंडेंट बॉडीज होंगी जो अपना अपना रोल प्ले करेंगी। जैसे आपको याद होगा कि गुजरात दंगों के टाइम पर भारत में जो इलेक्शन कमीशन थे लिंगदोह, लिंगदोह ने वहां चुनाव करवाने से मना कर दिया था, जबकि वहां के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस्तीफा दे दिया था और वो चुनाव के पक्षधर थे, लेकिन वहां चुनाव नहीं हो पाया। सुप्रीम कोर्ट मामला गया, चूंकि सरकार वर्सेस लिंगदोह हो गया, तो सुप्रीम कोर्ट जब मामला गया तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि सरकार ये तय नहीं करेगी कि वहां चुनाव होना, कब होना, कैसे होना, ये तय करेगा इलेक्शन कमीशन। इलेक्शन कमीशन एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, इसलिए सरकारें उसको तय नहीं कर सकती, पार्लियामेंट उसको तय नहीं कर सकता, विधानसभाएं उसको तय नहीं कर सकती और सरकारें उसको तय नहीं कर सकती। अब इसलिए यह कहा जाता है कि ये तो आप कह सकते हैं कि वो फला ग्रुप जो है या फला ऑर्गेनाइजेशन या फला जो हमने इंडिपेंडेंट बॉडी बना रखी है उसने अगर मोदी जी के पक्ष में डिसीजन दे दिया तो कहोगे मोदी भक्त है, मोदी के अगेंस्ट में दे दिया तो ये कहोगे कि मोदी के अगेंस्ट में है, यानी कि एक ग्रुप उसको कुछ ना कुछ कहेगा ही। लेकिन सिस्टम जब आपने बना के रखा, एस्टेब्लिशमेंट आपने बना के रखा, उस एस्टेब्लिशमेंट में हम दुखी या खुशी हो सकते हैं। जैसे कि कोर्ट में एक केस फाइल करते हैं और कोर्ट में केस फाइल करते समय कोई ना कोई एक पक्ष उसमें हारता है और वो हारा हुआ पक्ष कोर्ट के जजमेंट को मानता है, लेकिन उसके अगेंस्ट में जाया जा चुका है, लेकिन वो मानता है क्योंकि वो मानने के लिए मजबूर है, सिस्टम यही कहता है। वो अपीलिंग बॉडी में जाएगा, मोर अपील करेगा, सुप्रीम कोर्ट भी अगर उसके अगेंस्ट में जाता है तो फिर वो सही या गलत हुआ हालांकि सुप्रीम कोर्ट अपने तथ्यों के अनुसार सही ही करेगा, लेकिन सही या गलत हुआ अब उस पर प्रश्न नहीं लगाया जाएगा, उसका एग्जीक्यूशन किया जाएगा। अब जो दो केसेस फाइल हुए किसान आंदोलन को लेकर, उस पर मैं आपसे चर्चा करता हूं। एक ग्रुप ने यह कहा कि भाई ये जो Delhi दंगे हुए 26 जनवरी को, उस पर एनआईए की जांच होनी चाहिए, यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की जांच होनी चाहिए कि खालिस्तानी इसमें कैसे घुस गए, इसमें अलगाववादी कैसे घुस गए, इसमें देश के आतंकवादी कैसे घुस गए, इसमें देश के बिखराववादी कैसे घुस गए, और इन पर इंडिपेंडेंट जांच होनी चाहिए कि ये मूवमेंट में पॉलिटिकल पार्टियों का कितना योगदान है, पॉलिटिकल पार्टियां कितना रोल प्ले कर रही हैं, पॉलिटिकल पार्टियों का इसमें इफ एंड बट क्या है, और पॉलिटिकल पार्टियों के अलावा किसान कितने हैं, किसानों के अलावा खालिस्तानी कितने हैं, इनमें कौन-कौन शामिल है। इस पर एक इन्वेस्टिगेशन, डिटेल इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, क्योंकि पुलिस के ऊपर हमला हुआ, तलवारों से हमला हुआ, नेशनल फ्लैग का अपमान हुआ और इसके अतिरिक्त एक व्यक्ति की मृत्यु हुई, पुलिस वालों की कुछ की मृत्यु हुई, पुलिस वालों पर हमला हुआ, दंगे में बहुत सारे लोग घायल हुए। ये हमारे देश की डेमोक्रेसी के लिए ठीक नहीं, ये डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं है। दूसरे गुट ने एक और अब, अब, अ, केस फाइल किया सुप्रीम कोर्ट में। उसका मानना है कि ये जो सरकारों ने farmars जो, जो, जो आंदोलन कर रहे हैं, ये बैठे हुए हैं, इनके तकिए और इनका जो सामान है और इनकी जो फैसिलिटीज हैं वो सरकार को बहाल करनी चाहिए, सरकार को उनको फैसिलिटीज पूरी देनी चाहिए और सरकार आगे बढ़कर आए, उनको फैसिलिटीज प्रोवाइड करे, यानी कि उनका पानी, बिजली, बिस्तर, सर्दी, गर्मी, अलाव, खाना, इनकी सबकी व्यवस्था सरकार करे। एक वो ग्रुप आया, मुझे लगता है कि वो दोनों ही क्लब होकर सुप्रीम कोर्ट उस पर कुछ ना कुछ करेगा। लेकिन सवाल ये आता है कि जो लोग सुप्रीम कोर्ट से मदद मांगने गए हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऐसा तय करे, उन्होंने क्या ये बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने जब तीनों कानूनों को फिलहाल निरस्त कर दिया तो फिर सुप्रीम कोर्ट की बात मानने को वो तैयार हैं क्या? सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाई थी farmars की, वो कमेटी बात करना चाहती थी, क्या उस कमेटी की बात सुनने को तैयार हैं farmars? क्या सुप्रीम कोर्ट के पास जो, जो कानून है, कानून वहां पर एग्जीक्यू वो रिव्यू होने के लिए पड़े हुए हैं, क्या वो इंतजार करने को तैयार हैं? तो मुझे नहीं समझ में आता कि ये जो फैसिलिटी मांग रहे हैं किस मुंह से ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास गए। लेकिन कमाल की बात तो यह है कि भारत का एस्टेब्लिशमेंट, जो भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है वो डेमोक्रेटिक है। सरकार किसके लिए? हमारे लिए, हमारे द्वारा और हमारी सरकार, ये तीनों ही बातें हमारी हैं। लेकिन इसके बावजूद ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बी आर कपूर के जजमेंट में कहा था कि जब तमिलनाडु का मामला आया और जयललिता, मैं आपको किस्सा बताता हूं, जयललिता मुख्यमंत्री चुनी गई, वहां के राज्यपाल ने मुख्यमंत्री पद की शपथ जयललिता को दिलवा दी, लेकिन वो कन्विक्टेड थी, जो कानूनन वो नहीं हो सकती। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में वो चैलेंज हुआ तो वहां के अटॉर्नी जनरल, वहां के एडवोकेट जनरल ने ये प्ली दी कि भाई जनता उनको चूज करना चाहती है, इसलिए जनता के चूज करने की वजह से वो मुख्यमंत्री बनने लायक है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा जनता ये तय नहीं करेगी कि कॉन्स्टिट्यूशन कैसे चलेगा? ये कॉन्स्टिट्यूशन जो मामला है और जनता की डेमोक्रेसी का मतलब ये नहीं है कि जनता सीधा तय करेगी। डेमोक्रेसी का मतलब होता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया है डेमोक्रेटिक सिस्टम में पार्लियामेंट आना और पार्लियामेंट के बाद दूसरा होना, और कॉन्स्टिट्यूशन का भारत में राज्य है, भारत में किसी व्यक्ति का राज्य नहीं है। अब ऐसी सिचुएशन में अगर आप सिस्टम को नहीं मानेंगे, पार्लियामेंट ने जो भी पास किया, सुप्रीम कोर्ट ने जो भी जजमेंट दिया या हमारे इंस्टीट्यूशंस ने जो भी कहा, अगर आप उसको नहीं मानते तो आपके पास एक रास्ता था कि आप हर चार वर्ष पांच वर्ष के बाद सरकार गिरा दीजिए और नए व्यक्ति की सरकार बना दीजिए जो आपके पक्ष में हो। लेकिन आप सरकार को सीधा चैलेंज करना जब शुरू करते हैं तो इसका मतलब यह हो जाता है कि आप एस्टेब्लिशमेंट पर विश्वास नहीं करते। वो पॉलिटिकल पार्टियां आपका सहयोग जो करने वाली हैं उनको भी ध्यान देना चाहिए कि जिस समय बिल पास हुआ था तो डेमोक्रेटिक प्रोसेस यही है कि मेजोरिटी जिसकी होगी वो पार्लियामेंट से कानून पास करवाएगा और कानून पास करवाने के बाद वो कानून देश में लागू होगा और वो कानून सबको मानना पड़ेगा। अगर हमारे हित में है तो भी, हमारे थोड़े बहुत अहित में जाता है तो भी हमको मानना पड़ेगा, क्योंकि सिस्टम अपने को एस्टेब्लिश करना ही पड़ेगा और सिस्टम का सम्मान करना ही पड़ेगा, भले ही मेरे विरोध में कुछ हो जाए या भले ही मेरा नुकसान हो जाए। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट का जब जजमेंट होता है तो कोई ना कोई जजमेंट डेटर होता है जो मुकदमा हारता है, लेकिन वो उसको बर्दाश्त करता है। क्यों? क्योंकि देश सर्वोपरि है, सिस्टम सर्वोपरि है, कॉन्स्टिट्यूशन सर्वोपरि है। अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन की बातें, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर को नहीं मानने वाले हैं और Delhi घेर कर हर बात पर बैठने वाले हैं, चाहे वो सीएए का प्रोटेस्ट हो, चाहे वो ये farmars का प्रोटेस्ट हो, चाहे वो आ, बंगाल के अंदर वहां के डीजीपी का मामला हो, चीफ सेक्रेटरी का मामला हो, अगर हम सिस्टम को नहीं मानने वाले हैं और क्योंकि हम सिस्टम से संतुष्ट नहीं हैं, मेरे किसी व्यक्ति का नुकसान हो रहा है, मेरे किसी खास का नुकसान हो रहा है, मेरी पॉलिटिकल पार्टी का नुकसान हो रहा है या मेरी पॉलिटिकल या दूसरे की पॉलिटिकल पार्टी को फायदा हो रहा है, ऐसी सिचुएशन में सरकार को जब बार बार आप घेरेंगे तो सरकार को किसी न किसी स्टेज पर आपके खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ेगी और यह गृह युद्ध की स्थिति बन जाएगी। उस गृह युद्ध में लाभ देश के किसी भी व्यक्ति को नहीं होने वाला, लाभ होने वाला है चाइना और पाकिस्तान को और बांग्लादेश को, जो हमारी देश की तरफ नजर उठाकर गिद्ध की नजर लगाए हुए बैठे हुए हैं। पाकिस्तान भारत को दारुस्लाम बनाना चाहता है, इसलिए उसने अपने देश का गठन किया था और वो लगातार ये प्रयासरत रहता है कि भारत में किसी प्रकार से गृहयुद्ध हो, और गृहयुद्ध जब भारत में होगा तभी उसके मंसूबे कुछ सॉल्व होंगे। ये उनकी उम्मीदों पर हम खरा उतर रहे हैं, क्योंकि हम हमारे farmars जिनके पास एजुकेशन है कि नहीं है मुझे पता नहीं, उन farmars के बीच में घुसे हुए भेड़िए जो घुसाए हैं, उन farmars के बीच में जो अलगाववादी घुस गए हैं, उन भेड़ियों के बीच में जो आतंकवादी घुस गए हैं, उन आतंकवादियों का मंसूबा पूर्ण करवाने के लिए हम ये जो कर रहे हैं, इसमें हो सकता है कि farmars बिल में हमको थोड़ा या बहुत नुकसान हो रहा हो, लेकिन हम अपनी जिद पर अड़े हुए हैं, यानी कि हम भारत को गृहयुद्ध की तरफ ले जाना चाहते हैं। ये दो ग्रुप जो सुप्रीम कोर्ट में आए हैं ये साफ दिखा रहे हैं कि अभी तक वैचारिक युद्ध है, लेकिन जो दूसरी सिचुएशन बन रही है वो ये है कि बॉर्डर जाम है तो वहां के लोग पथराव करना शुरू कर दिया है, वहां के लोगों ने उसको हटाने के लिए कार्यक्रम करना शुरू कर दिए और इधर farmars अपने हथियारों को लेकर बैठे हैं। यानी कि दो ग्रुप्स भारत में लड़ने को तैयार खड़े हो गए हैं आपकी जिद की वजह से, क्योंकि आप सिस्टम को मानने को तैयार नहीं है। और जब भी आप सिस्टम को मानने को तैयार नहीं है, इसका मतलब ये हो गया कि आप देश के हित बिल्कुल भी नहीं चाहते और देश में गृहयुद्ध की का आह्वान आप कर रहे हैं, यानी कि आप देश को पूर्ण रूप से बर्बाद करना चाहते हैं। जो खालिस्तानी चाहता है, जो पाकिस्तानी चाहता है, जो अलगाववादी चाहता है, जो देश के अंदर बैठे हुए भेड़िए चाहते हैं, जो देश के अंदर बैठे हुए गद्दार चाहते हैं, जो देश के अंदर बैठे हुए विभीषण चाहते हैं, हम उसी रास्ते पर चल रहे हैं। इसलिए मुझे लगता है कि हमारे देश को इस समय सबसे ज़्यादा आवश्यकता यह है कि सिस्टम को मान्यता देनी है या नहीं देनी है। सरकार की मजबूरी यह है कि वो अगर farmars बिल वापस लेता है तो देश के 80% किसान जो उस फार्मर बिल के पक्ष में हैं वो विद्रोह करने वाले हैं, और जो 20%, 15%, 5% farmars, तथाकथित farmars जो इस बिल का विरोध कर रहे हैं, उनकी बात कैसे मान ली जाए। अगर सरकारें ऐसे ही चलने वाली हैं तो पार्लियामेंट का कोई मतलब नहीं रहता, डेमोक्रेसी का कोई मतलब नहीं रहता, चुनाव का कोई मतलब नहीं रहता। भारत में फिर राजशाही ही हो सकती है जो भारत को कंट्रोल कर सकती है, यानी कि जो राजशाही के खिलाफ आवाज उठाए उसको सीधा मौत के घाट उतार दिया जाए। अगर ऐसी सिचुएशन लाना चाहते हैं, डेमोक्रेसी को पूर्ण रूप से समाप्त करना चाहते हैं, तो आपको आंदोलन कंटिन्यू रखना चाहिए। लेकिन अगर आप देश को गृहयुद्ध की तरफ ले जाना चाहते हैं, आप देश को बचाना चाहते हैं, अगर आप देश को बचाना चाहते हैं तो आपको डेमोक्रेटिक प्रोसेस से ही आना चाहिए। ये Delhi घेराव की बजाय आपको सुप्रीम कोर्ट या अपने लेजिस्लेटर्स पर विश्वास करना चाहिए, अपने पार्लियामेंटेरियन पर विश्वास करना चाहिए। इन पार्लियामेंटेरियन के बेसिस पर आपको देश में परिवर्तन लाना चाहिए और एक बार उसको अप्लाई करके जरूर देख लेना चाहिए। मुझे लगता है कि ये जो गुटबाजी भारत में चल रही है, ये भारत के लिए विदेशी जो पिच है उसने बनाकर रखा हुआ है, उसने खेल खेला हुआ है और खेल रहे हैं हमारे नागरिक। हालांकि ये 80% लोग चूंकि केंद्र सरकार के पक्ष में हैं, तो कहीं ना कहीं ये सारा का सारा मूवमेंट जो चलाया जा रहा है, इससे केंद्र को ही लाभ होने वाला है, बीजेपी सरकार को ही लाभ होने वाला है। इसलिए बीजेपी भी फुलटास राजनीति इसमें कर रही है और बीजेपी भी इस धरने को हटाना नहीं चाहती। उसके दो कारण हो सकते हैं, एक तो उनको सिंपैथेटिकल लाभ मिल रहा है, दूसरा यह है कि अगर एक भी फार्मर मर गया या एक भी फार्मर के ऊपर आक्रमण हो गया तो 80% वोटर जो देश में farmars हैं वो सरकार के खिलाफ चले जाएंगे और सरकार को नुकसान दे देंगे। इसलिए सरकार इस मन में है कि जो हो रहा है वो होने दीजिए, धीरे से अपने आप सॉल्व हो ही जाएगा। लेकिन ये सब कुछ ना ही सरकार के पक्ष में है और ना ही देश के पक्ष में है, ना ही किसानों के पक्ष में और ना ही देश के संभ्रांत नागरिक के पक्ष में है। इसलिए मुझे लगता है कि ये खालिस्तानी पाकिस्तानी अलगाववादियों के चक्कर में न पड़कर किसान देश की भूमि, देश की मातृभूमि का जो पुजारी है, वो किसान जो वापस जा चुका है, उस किसान को अभी सोचना चाहिए कि जो तथाकथित थोड़े किसान बचे हैं और जो अलगाववादी बचे हैं, इनके मूवमेंट को कैसे ख़त्म किया जाए। देश के प्रत्येक नागरिक की जिम्मेवारी बनती है कि वो इस पर विचार करे। मुझे लगता है कि मेरे इस आह्वान को पूरा देश सुनेगा और समझने की पूरी कोशिश करेगा कि बाबा साहब अंबेडकर किस कॉन्स्टिट्यूशन को बना गए और वो कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रोसीजर बना गए थे। इस तरह की समस्याओं के समाधान करने के लिए पीआईएल्स का रास्ता खुला था, कोर्ट में जाने का रास्ता खुला था, सरकार वोट डालकर सरकार बदलने का रास्ता खुला हुआ है, स्टेट की सरकारों का रास्ता खुला हुआ है, स्टेट के हाई कोर्टों का रास्ता खुला हुआ है, तमाम तरह के भारत में कमीशन बैठे हुए हैं, उन कमीशन का रास्ता खुला हुआ है। उनमें से कोई भी एक रास्ता अपनाया जा सकता है, लेकिन वायलेंस का रास्ता अपनाना यानी कि देश के विरुद्ध खड़े होना, देश के खिलाफ खड़े होना और देश की स्थिति को बिगाड़ देना। देश वैसे ही बहुत कठिन परिस्थितियों से गुजर रहा है, ऐसी परिस्थितियों में इन किसानों के द्वारा, तथाकथित किसानों के द्वारा ये जो मूवमेंट चल रहा है, मुझे लगता है कि विपक्षियों को तैयारी करने का और अवसर ही दे रहे हैं, इससे कोई सोल्यूशन निकलने वाला नहीं है। इसलिए मैं आह्वान करता हूं कि हम सभी देशवासियों को इसको पुनर्विचार करना ही चाहिए। धन्यवाद।
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड क्लासेस का लाभ ले सकता है।